Hello friends, welcome to my channel. तो आज फिर हम बनाने जा रहे हैं एक नया पैटर्न। नया पैटर्न यूनिक सा पैटर्न है, आसान पैटर्न है, जो हमारा बन के आएगा एट फंदों पे। एट के मल्टीपल हमें फंदे चाहिए, eight plus eight plus eight, और दो फंदे हम यहाँ पे एक्स्ट्रा रखेंगे। अगर आप चाहो तो यहाँ पे साइड पे एक एक फंदा और एक्स्ट्रा रख सकते हो। वैसे मैं सिर्फ दो फंदे यहाँ पे उल्टे और फिर हम निट करेंगे सिक्स सीधे। पैटर्न की फर्स्ट रो सीधी साइड से, ये देखिए हमने कैसे निट करनी है। फर्स्ट फंदे को stitch करेंगे, दो फंदों को उल्टा निट करेंगे, धागा पीछे, छह फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः। ये हमारे पैटर्न की बेसिक रो है, ये हमारे पैटर्न में काउंट नहीं होगी, ये सिर्फ हमने सीधी साइड से एक बार ही ये रो डलेगी। जो पैटर्न हमारा स्टार्ट होगा वो हमारा उल्टी रो से स्टार्ट होगा। पैटर्न की ये वाली जो रो है ये हमने बस एक बार डालनी है। एक बार हमने सिर्फ इसको पैटर्न को सेट करने के लिए छह फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः सीधे दो उल्टे हमने ऐसे करते हुए पैटर्न, ये हमारे बेसिक रो हमने डाल लेनी है। ये हमारी बेसिक रो है, पैटर्न की रो नहीं, पैटर्न हमारा नेक्स्ट रो से स्टार्ट होगा। तो हम बेसिक रो डाल के फिर मिलते हैं अपने पैटर्न की फर्स्ट रो पे। हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो उल्टी साइड, ये हमारा पैटर्न रॉन्ग साइड से स्टार्ट होगा, आपने ये ध्यान रखना है। हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो हम है रॉन्ग साइड पे, इसको देखिए हमने कैसे निट करना है। फर्स्ट फंदे को stitch करेंगे, धागे को पीछे लेके जाएंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे सीधे। नेक्स्ट दो फंदों को हमने ये देखिए दो बार बल डालना है, वन, एक बार, दो बार, दो बार बल डाला, दूसरे फंदे को फिर हमने दो बार ही बल डाला, ये देखिए दो फंदे फिर हमारे उल्टे। यहाँ से हमारे एट फंदों का पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से आप देखिए धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, पैटर्न की फर्स्ट रो रॉन्ग साइड, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। नेक्स्ट दो फंदों को हमने दो बार बल डाल के बुनना है, एक दो, और फिर नेक्स्ट वाले दो फंदे फिर हमारे उल्टे। ये हमारा एट फंदों का पैटर्न यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट हो गया। फिर देखिए हमने एट फंदे फिर हम रिपीट करेंगे, धागे को पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, थर्ड और फोर्थ, थर्ड फंदा सीधा, फोर्थ फंदा सीधा, फिफ्थ फंदे को हमने दो बार धागा लपेट के बनाना है, सिक्स्थ फंदे को फिर हमने दो बार धागा लपेट के बनाना है, सेवन्थ और एट्थ फिर सीधा। ये हमारा एट फंदों का पैटर्न ऐसे कंप्लीट हो गया। फिर देखिए धागे को पीछे किया, दो फंदे सीधे निट किए, धागा अपनी तरफ, दो फंदे सीधे, दो बार लपेटा धागे को, दूसरे फंदे पे दो बार लपेटा, फिर हमने दो फंदे सीधे, सॉरी उल्टे निट किए, धागा इधर दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़ stitch वाले फंदे को उल्टा। फिर हम आगे पैटर्न की सेकंड रो, पैटर्न की सेकंड रो सीधी साइड पे ये देखिए, फ़र्स्ट फंदे को stitch, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा इधर ही रहेगा, दोनों को बल खोल के दोनों को बिना बुने उतार लेंगे, फिर दो फंदे सीधे, ठीक है, धागे को अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा पीछे, दोनों का बल उतार के खोल के दोनों को बिना बुने उतार लेंगे, फिर धागा पीछे रहेगा, दो फंदे फिर हमने सीधे निट कर लेने। एट फंदे हमने पूरे ऐसे ही निट कर लेने। एक बार फिर देखिए, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, दो फंदों का बल खोला और इनको बिना बुने उतार लिया। नेक्स्ट दो, दो फंदे हमने सीधे निट कर लिए, फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे। ऐसे ही हमने ये एट फंदों का पैटर्न ऐसे ही एट फंदे ऐसे ही निट कर लेने हैं। दो सीधे, दो को बिना बुने, फिर दो सीधे, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, stitch वाले फंदे को धागा इधर करके सीधा। उल्टी रो पैटर्न की हमारी थर्ड रो, पैटर्न की थर्ड रो रॉन्ग साइड पे हम उल्टी रो पे ये देखिए, फिर हमने पहले फंदे को stitch, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, दो फंदों को बिना बुने उतारेंगे फिर से, फिर दो फंदे हमारे उल्टे, धागे को पीछे, दो फंदे फिर सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, दो को बिना बुने उतार लेंगे। जो दो फंदे पहले बिना बुने उतारे थे वही फिर हम दो बिना बुने उतार रहे हैं, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे। पैटर्न की थर्ड रो हमने ऐसे कंप्लीट कर लेने, फिर मिलते पैटर्न की फोर्थ रो। अभी हम आ गए सीधी साइड पे, पैटर्न की सीधी साइड है हमारी, ये देखिए दो उल्टे, धागा पीछे, फिर हमने दो फंदे फिर सीधे, फिर दो को हमने बिना बुने उतारना है, फिर हमने दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे बिना बुने, सॉरी दो फंदे सीधे, दो फंदे बिना बुने और फिर दो फंदे सीधे ऐसे हमने ये वाले पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट करके फिर आते पैटर्न की फिफ्थ रो पे। अब हम आ गए पैटर्न की उल्टी रो। पैटर्न की हमारी उल्टी रो है, इसको फिर हमने ऐसे ही तीन, दो सीधे, दो फंदे उल्टे, दो को बिना बुने उतारेंगे, दो फिर उल्टे, ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। पूरी कंप्लीट करके फिर मिलते हैं हम पैटर्न की नेक्स्ट रो पे। पैटर्न की नेक्स्ट रो हमारी लास्ट रो होगी, इसके साथ ही हमारा पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। अभी हम आगे पैटर्न की लास्ट रो हमारी सीधी साइड ये हमारे पैटर्न की एट्थ रो है और लास्ट रो है। दो फंदे उल्टे, इसके बाद धागे को पीछे, ये हमारे ये देखिए तीन फंदे, दो फंदे ये और एक ये, जो एक है इसको हमने पहले बुन लेना जो हम बिना बुने उतार रहे थे, और ये अपने हमने ये दो फंदे सीधे निट कर लेने। फिर हमने ऐसे ही दो फंदे यहाँ से पीछे से उल्टे, इस सीधे फंदे को छोड़ के हमने ये दो फंदे निट करने हैं, वो भी पीछे से। फर्स्ट फंदे को निट किया, अब सेकंड को निट किया, ये देखिए पीछे से। फंदों को निट करने के बाद ऐसे ही सिलाई पे तीसरे फंदे को, जो हमारा आगे वाला फंदा इसको हम ऐसे उतार लेंगे, दोनों को नीचे उतार के। अब ये जो हमारा फंदा, अब इसको हम सीधा निट कर लेंगे। ये देखिए हमने एट रो ऐसे ही, हमने ऐसे ही पूरी एट्थ रो ऐसे ही डालनी है। ये देखिए फिर दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, इन दो फंदों में से पहले सीधे फंदे को लिया, ये दो फंदे छोड़ के इसको पहले निट किया, अब ये जो दो फंदे इनको अब निट कर लिया। दोनों को निट करने के बाद सभी फंदों को हमने सिलाई से उतार दिए, तीनों को तीनों। अभी इधर वाले तीन फंदे, तो या तो आप ऐसे कर लीजिए, तीनों को सिलाई से उतारिए, दो को पहले ले लीजिए, अब इस सीधे फंदे को हम यहाँ पे ले लेंगे। अभी इन दोनों को हमने सीधा निट कर लेना, तीनों को ही हमने अब सीधा निट कर लेना, एक दो तीन। ये देखिए फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर देखिए धागा पीछे, सीधे फंदे को ऐसे बना लेंगे हम। पहले सिलाई पे रहेंगे हमारे तीनों फंदे, अब फर्स्ट वाले फंदे को और फिर हम सेकंड वाले फंदे को, तीनों को हमने बिना, तीनों को सिलाई से उतार देना। फिर हम देखिए यहाँ से ऐसे फर्स्ट को छोड़ के सेकंड को पहले निट करेंगे पीछे से, फिर थर्ड को पहले निट करेंगे पीछे से। अब दोनों को सिलाई से उतार देंगे। ये जो फर्स्ट फंदा है इसको अब हमने इसको अब निट करेंगे, तो ये हमारा फंदा उल्ट के पीछे आ जाएगा। ये देखिए फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, इस फंदे को पहले निट करेंगे सीधे को, जो बिना बुने उतारा फिर दो को निट कर लेंगे। ऐसे ही हमने ये एट्थ रो पूरी ऐसे ही डाल लेनी है, पैटर्न की लास्ट रो एट्थ ऐसे ही पूरी डल जाएगी। तो फिर हमारा पैटर्न फ़र्स्ट रो से उल्टी रो से फिर स्टार्ट हो जाएगा। ये हमारा एट रो और एट फंदों का पैटर्न ऐसे कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए, बड़ा आराम से फंदे उल्ट जाएँगे, कोई आपको परेशानी नहीं होगी। ये देखिए, तो हमारा पैटर्न कुछ ऐसा बनना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, धागा पीछे है, stitch वाला फंदा सीधा। अब फिर से हमने ऐसे ही स्टार्ट कर लेना। देखो मैं आपको स्टार्ट करके बता देती हूँ। फर्स्ट फंदे को stitch किया, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर नेक्स्ट फंदे को दो बार धागा लपेट के, फिर नेक्स्ट को दो बार धागा लपेट के, फिर दो फंदे उल्टे। ऐसे ही हमने जैसे पैटर्न की फर्स्ट रो डाली थी ऐसे ही हमने फिर से स्टार्ट कर देना और यही रो हमने रिपीट करते जाएँगे और हमारा पैटर्न बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए हमारा पैटर्न बनने के बाद कुछ ऐसा लगेगा। देखिए बिल्कुल अलग सा पैटर्न है, बिल्कुल देखिए इसमें जाली नहीं है, पैटर्न बिल्कुल गप बन के आएगा। और ये देखिए पैटर्न की लुक कितनी ज़बरदस्त आ रही है। और पैटर्न ऐसा है जिसको आप किसी भी कलर में डाल सकते हो, किसी भी प्रोजेक्ट में, सभी प्रोजेक्टों के लिए, सभी कलर्स के लिए आठ रो और आठ फंदों का ये हमारा पैटर्न है। ये इसकी फ्रंट साइड और ये इसकी बैक साइड। तो बनाइए ये पैटर्न और कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 कर दीजिए।